हलो गाईज वेलकम टो अटर्टों डिवर्ट सेवें ड्रेगलोटी बडेन एसो यूटीब शेल दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आज के सेशन में आज एक इंपॉर्टेंट शेशन में आपके लिए क्या हूं गाईज आपको यह मालूम है आई पीस रर्वी स्केल टू क आपके लिए बहुत बढ़ गई है तो गाईज यह एक अपडेट इंफॉर्मेशन हमारे चैनल के माध्यम से आपको पहले भी यह अपडेट कर दिया गया है कि अप्डेट कर दिया गया है वह लोग इंक्रीज कर जिया चुका है बाईज आज की वीडियो है आपको इस पर आइटी मैनेजर के तैयारी कर रहे है और एक मन में बना हुआ है कि सर इसके कट ओफ कितने जाते हैं मैं अप्लाइ करू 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 मैं आपको बता दू इससे पहले मैंने दो वीडियो करी थी चैनल पे जहां पर मैंने एक नोडिफिकेशन किया था जिसमें पुरे अनल करना चाहिए और आज यह तीसरी वीडियो होगी जहां पर मैं आपको कट ओफ अनलिस कर पाऊ रहा हूं और इसके अलावे और भी जो रिलिवेंट आपको जिस टॉपिक पर वीडियो चाहिए मैं यहां पर प्रवाइड करता हूं जिसे प्यू आइपी बच्चों के इसके रिश्वाइड करने वाला हूं तो गई सबसे पहले कर बात दो आप जब एक्जाम की तयारी कर पार रहे हैं तो वहांप इतने सारे यह सब्जेक्ट है यानि कि आप देख पार है कि एक्जाम का जो फेज़ेजेस वह क्या है हमें एक रिटेनी एक्जाम देने question 40 marks का आपका financial awareness 40 question 40 marks का फिर आपका English या Hindi है 40 questions 20 marks का फिर after that computer knowledge है जो basic computer है यह आपके लिए बहुत बड़े एक रोड़ा नहीं बनने वाला यह आपके लिए simplicity होगा इसके लिए आपको बहुत जादा प्जाओ पेच करनी का हो सकता नहीं आप normal में इसको solve कर पाऊगे 40 question 20 marks के लिए after that quantitative aptitude and DI की question 40 question यहनी total number of marks कितने हमारे तो number of questions मेरे 240 है और maximum marks 200 यहनी 200 number का paper देना can you believe that you what is the cutoff यह है आपके cutoff गाइस 2022 के paper का cutoff में थो आपको यहाँ पैनलेसिस करके बता दिता हो कि 2022 का paper का cutoff क्या रहा है ठीक है आप देख पार हो जैसे कि आप देख पार हो कि आपके 200 में number क्या आगे 62.35 EWS के और आप देख पार है OBC SCST UR के 60.38 तो यह आपके cutoff है out of 200 आप देख सकतो कितने minimum cutoff की जा रहा है यह मैं 2022 के बारे में बात कर रहा हूँ यह 200 में आपको इतने ही number लाने है लेकिन हाँ यह एक point बनता है यानि कि आप देख पार हो बहुत minimum cutoff जा रहा है लेकिन उस year क्या थी vacancy जो थी वह 57 59 ही थी ठीक है तो number vacancy इस बार भी increase हुए थोड़ी सी आपकी जो cutoff है वो fluctuate भी करेगी लेकिन आप देख सकते हो किस एरिया में यह 2022 कर status थी इसी पर मैं अगर बात करता हूँ 2021 के बारे में तो यह आपका 2021 का है आप देख पार हो कि 68.75 cutoff गया है वो आपका you are unreserved category का EWS का और इस year जो vacancy थी वही similar था 2021 और 2022 की जासा है 2021 में मेरा 57 वेकेंसी थी 2022 मेरा 59 वेकेंसी थी लेकिन इस वर वेकेंसी है वो number 110 हो गया that means हमारे बढ़ गई तो हो सकता है कि हमारा जो vacancy है वो मेरा fluctuate करें sorry cutoff है वो fluctuate करें guys मैं आपको बता दू जो किसी भी exam का cutoff decided होता है वो depend करता है number of vacancy पे number of applicant के और difficulty of paper पर यह तीन चीजों पर निधारित करता है तो हम तो ज्यादा ब्रॉड टाइम पर नहीं जाएंगे हम इसी को base मानेंगे कि एक average हम इसको ले के चलना है कि इस percentage का recording अगर मैं बात कर रहा हूं अगर यह देख पार हो तो around 35-35 परसेंट भी यह नहीं होगा ठीक है तो around वही हमें कि 40-40 40 परसेंट एक रेजन सा आपको ले के चलना है कि अगर अच्छे से उतना score कर लें वैसे हमेसा मैं हमेसा यह कहता हूं जब मैं skill 1 के लिए कर रहा होता हूं मैं कहा तो गई वहां 50 परसेंट का अप्रोच रहना चाहिए चुकि यह स्केल टू है तो आप 40-50 परसेंट का अप्रोच लेके चलेंगे इस नौट अट अफिक्स की यही अप्रोच यही रहेगा वह स्केल लेकिन जब आप इसको प्रिपेर कर पा रहे हों कि इस बेस कट आफ बहुत इजी कट आफ यहां रहा रहता है अब आसानी से एक एक बेसिक प्लैनिंग बना के इसको यहां पर क्वालिफाइ कर सकते हो इफ यू यू हाब अपके अंदर वह एलिजिबिलिटी है जो मैंने प्रिविस वीडियों बता दी यू है आपको यह अ में आप देख पर आ रहे हैं कि 68 पॉइंट सम्थिंग ये कट ओफ गया है मैं सारे सेक्षन को अगर मैं यहां पर बता दू ठीक है एक सग्ड मैं अगर सारे सेग्मेंट को बता दू तो गाई में चालीन कोशन में आपको 30 कोशन आपके 30 के कट ओफ गहते हैं आपके लिए अग्स के कट अपके मातर एक नंबर प्रैक ओफ था ओफ है वही आपका इक और नमबर था तो गाईस यह आपका sectional कट आप देख सकते हैं और तो हैं नोब यह बहुत बड़ा आज आपका है नहीं ठीक है तो क्वाइंटी अप्टी आपके दो नंबर थे देट इस आ राइट तो गाईज यह आप 2021 का पेपर देख से तो कितना कड़ जारा है आप चाले समय से ढाई नंबर तो यह ऐसा नहीं कह सता हूं कि इसी में सेलेक्शन हो जागा यह सेक्षिनल कड़ जाएंगा होता जब आप बैंकिंग एक्जाम के प्रिपेर कर पा रहे होते तो आपको यह भी क्वालिफाय करना है और अगर माल यह 68.75 जो आपका फाइनल तो बस आप एक बहतरीन स्टाडिजी के तहत आपको काम करना होगा, करना यह है, कि अगर आपको कुछ ऐसा लग रहे हैं, बहुत सरा बच्चे होंगा, सर आम दा इटी फिल्ड से हूँ, मैंने फाइनसियल अवरनेस बहुत तफ होता जा रहा है, तो guys, don't worry, आप इतना तो पर मुझे स्कोर नहीं करना है, मैं चाहूंगा कि यहां बाई, अगर पांच-दस नंबर भी में लेते आओं, तो that is okay, सब कुछ मेरा सही, लेकिन मेरा जो स्कोरिंग पार्ट होगा, IT वाला पार्ट, उसमें मैं स्कोर को, in case IT में भी आपका कुछ ऐसा चैप्टर होगा, कि स सब हम से solve नहीं पाता, कोई बात नहीं भाई, अब सब को summarize करके, मैं आपको 100 out of 100 की बारे बात नहीं कर रहा हूं, मैं guys आपको यह guide कर रहा हूं, कि यह आप एक right approach के साथ, एक best strategy के साथ, आप इस पे काम करो कि sectional cut-off qualify करें, यह qualify करने के बाद, यह grand cut-off qualify करें, यानि कि अगर जो बच्चा qualify किया है ना last year, उसके 94 to 96, 97 यही number है, 100 के around ही number है, यानि आपको approach यह करना है कि guys अगर हम 200 number है, 100 के आसपास भी रहें, तो मेरा काम हो जाएगा, आपको 200 में 200 के लिए नहीं जाना है, आपको 100 के लिए आसपास ही जाना है, तो guys यह आपके सामने cut-off analysis है, आपको मैंने professional paper का भी cut-off दिखाया है, आपको 2 साल previous year के भी cut-off analysis दिखाया है, तो यहीं आपका cut-off रहता है, इस और vacancy भी increase हो गई है, तो मेरा यहाँ पर आपको एक concern यह रहेगा कि you have to apply if you are eligible, क्योंकि बहुत अच्छी opportunity है, it's a scale to job, salary भी बहुत अच्छी होती है, facility भी बहुत in bank, लेकिन आपको rural area में posting नहीं होगी, क्योंकि एक IT manager की responsibility होती है, उसके अंदर 12 branches आते है, एक regional branches आती है, तो आपकी posting urban areas में ही होगी, facilities भी अच्छी खासी मिलेगी, जो मैंने पहले salary वाले part में बताया था, तो यह part आपके लिए है, आप यहाँ पे cut-off को analysis करके, आप इस form क apply कर सकते हैं, एक ज़री जानकारी में बता दो, guys, वो बच्चे जो prepared कर चुके हैं, मैं आपको एक guide यहाँ पे कर दो, guys, हमारी जो IT की जो batches है, IT की जो batches है, वो already live हो चुकी, store पे आप जा के देख सकते है, 21 June से कल से यह batches start हो रही है, 21 June से यह batch हमारी start हो रही है, ठीक, 21 June स classes, quantity, सारी classes आपको दी जा रही है, इस batches के अंदर, तो, guys, if you concern about this vacancy, आपको यह form apply करना चाहिए, classes हम provide कर रहे हैं, don't worry about that, ठीक है, guys, इसकी जो fee है, वो 2,219 रुपे है, लेकिन यह तब हो पाएगा, जब वहाँ पे आप selection code Y706 का implement करते है, ठीक है, लेकिन, if you have a bank maha pack plus, अग आपको अलग से enroll करने क्या हो सकता है, आपको यह batch इसी में include होगा, ठीक है, तो, guys, यह fee कब आपको मिलती है, जब आप selection code लगाते हो, Y706, how to enroll in these batches, हम कैसे enroll करेंगे, classes की timing क्या होगी, यह सब थोड़ी देर में मैं आपको reveal करा दू, guys, तो, first of all, मैं आपको बता दू, अग यहाँ पर यह वैब पर आ जाओगे, यहाँ पर आपको banking की category में, banking category में आप देख रहो, IBPS, RRB, GBU, and SO के category में जाना है, SO के category, sorry, यह GBU का paper है, ठीक है, just, मैं मैं आपको batches दिखा देता हूँ, किसके अंदर आपको दिख जाएगा यह batches, IBPS, RRB, SO के category में जाना, IBPS, RRB, SO के category में, यहाँ पर आप चले गए, यहाँ पर आपको यह दिख गया, IT Manager का post, यह IT Manager वाले batches में चले गए, यहाँ पर इस batch का complete schedule आपको दिख रहा है, आप देख रहा है, आप सारी study plan को देख से तो कब किसकी classes होने वाली है, तो guys, यह आप batches आपको देख रहा है, यहाँ पर batches देख रहा है, आपको यह batches देख गया, विजिबल है batches, how to enroll in this batch, आपको करना है कुछ नहीं, आप देख सरो, इसके fee है 2499, लेकिन यहाँ पर आपको एक already coupon अप्लाइड लेन, you have to apply, you have, just wait, you have to apply more offer, तो आपको more offer में जाना है, और यहाँ पर जा के आपको selection code क्या लगाना है, Y706, जैसे Y706 आप implement कर तो यह fee reduce होके 299 पर हो जाती है, जैसे already मैंने आपको बताया था, तो guys, बस simple सा बात है, यह 21st batch स्टार्ट हो रहा है, यह एक single batch है, यह आपका single batch है, जो पूरा आपका cover कर देगा, Y706 का implement करोगे, तो guys, यह आपको पूरा retain के जितने भी papers होते है, सब इसमें हम लोग यहाँ पर cover करवाने होगे, तो I hope आपको यह चीज़े समझ में आ गई होगे, और आप इसके important को समझेंगे, vacancy increase कर गई है, तो just go with them, आप इसके साथ जाएए, बाकी guideline मैं यहाँ पर provide करोगे, मेरी classes IT के यहाँ पर start होगे, मैं इस channel पर भी मैं आपको regular वाइस पर वीडियो करता रहूँगा, I hope यह session आपके लिए बहुत fruitful रहोगा, आपके वो question का answer में दे पाया होँगा, जिसमें आप cut off के बारे में सोच पा रहते हैं, अगला आपको किस topic पर वीडियो चाहिए, यह मुझे comment section में जरूर इनफॉर्म कीजेगा, ताकि मैं आगले वीडियो उस पर बना पाऊ, तो आज के लिए इतना है रखता है, फिर मिलता अगले वीडियो में, तब तक के लिए good luck, goodbye and check out, जाते हैं तर जरू को गईज, अगर अभी तेक हमारी चनल को subscribe नहीं है, kindly subscribe देए and share with them, ठेक है, take care, goodbye,